And credit chapter continue कर रहे हैं। इस वीडियो में इसको हम ख़त्म कर देंगे, ठीक है। तो चैप्टर का नाम है मुद्रा और साख। सबसे पहली चीज़ है कि credit का हमारी लाइफ में रोल क्या है, ठीक है, किस तरह से हमारी लाइफ को ये अफेक्ट करेगा, क्या रोल है इसका। तो ऐसा कुछ क्वेश्चन अगर आएगा तो सबसे पहले हम बताएंगे कि credit होता क्या है, किस चीज़ को हम credit कहें। तो credit या लोन, इसका मतलब है एक अग्रीमेंट, इसका मतलब है एक अग्रीमेंट दो लोगों के बीच में। एक वो इंसान होगा जो दूसरे इंसान को या तो पैसा या तो कोई वस्तु या तो कोई सेवा देगा, और दूसरा इंसान प्रॉमिस करेगा कि वो फ्यूचर में किसी डेट पे उस इंसान को पे बैक करेगा, ठीक है, उसकी पेमेंट कर देगा। ओके, अब इसका रोल हमारे लाइफ में कैसा होगा, ये दोनों हो सकता है। जो ऋण है, जो उधार है, ये हमारी लाइफ पे अच्छा असर भी डाल सकता है, ये हमारी लाइफ पे बुरा असर भी डाल सकता है, ठीक है। ये डिपेंड करेगा सिचुएशन पे। जैसे अगर हम माने एक इंसान है, उसने लोन लिया, ठीक है, उसने लोन लिया और उस लोन से उसने क्या करा, उसने एक दुकान खोल ली, ठीक है, लोन लेके लोन से दुकान खोल ली। तो क्या उसके लिए ये लोन लेना अच्छा होगा? बिल्कुल अच्छा होगा, क्योंकि उसने उस लोन को अपने रोज़गार के अवसर के तौर पे कन्वर्ट कर लिया। अब जो रोज़गार उसको मिल गया है, उस रोज़गार से इनकम जनरेट होगा, आय जनरेट होगी। अब वो उस आय को दे देगा, उस आय का इस्तेमाल कर लेगा लोन को वापस करने के लिए। तो ये चीज़ अच्छी है। पर अगर मानो कोई ऐसा सिचुएशन है जहाँ पे कोई गरीब इंसान है, उस इंसान ने क्या करा, लोन ले लिया घर में शादी करवाने के लिए या किसी रिलीजियस सेरेमनी के लिए, ऐसे किसी पर्पज़ के लिए लोन ले लिया। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, आय का कोई सोर्स जनरेट नहीं हुआ, लोन का इस्तेमाल करके आय का कोई सोर्स जनरेट नहीं हुआ। तो जब आय का कोई सोर्स जनरेट ही नहीं हुआ तो आप वापस कैसे करोगे पैसा? तो ऐसा होता है, अगर हम ऋण किसी प्रोडक्टिव पर्पस के लिए लें, किसी ऐसे पर्पस के लिए लें जिससे आय जनरेट हो, तब वो ऋण हमारे लिए फ़ायदेमंद होगा। पर अगर हम ऋण किसी ऐसे पर्पस के लिए ले रहे हैं, कंजम्पशन पर्पस के लिए ले रहे हैं, जहाँ पे वो पैसा ख़त्म हो जाएगा पर आय जनरेट नहीं होगा, जब ऐसे पर्पस के लिए होगा तो वो ऋण हमारे लिए बेनिफिशियल नहीं होगा।
तीसरा सिचुएशन पॉसिबल हो सकता है, हमने बोला अगर प्रोडक्टिव पर्पस के लिए लोन लिया गया तो वो बेनिफिशियल है, पर हर बार ऐसा हो ये भी ज़रूरी नहीं है। जैसे मानो एक किसान है, ठीक है, उस किसान ने क्या करा, उस किसान ने लोन ले लिया। क्यों लिया? उसको सीड चाहिए था, पेस्टिसाइड, फर्टिलाइज़र, ऐसी सारी चीज़ चाहिए थी जिससे उसकी खेती अच्छी हो जाए। तो उस इंसान ने लोन लिया प्रोडक्टिव पर्पस के लिए। पर अगर खेती अच्छी ना हो, ठीक है, क्योंकि खेती तो बहुत रिस्की काम है, एग्रीकल्चर एक बहुत ही रिस्की काम है, तो इसके लिए अगर लोन लिया जाए तो बहुत श्योरिटी के साथ हम नहीं बोल पाएंगे कि वो लोन बेनिफिशियल होगा। वो लोन बेनिफिशियल होगा अगर खेती अच्छी हो जाए, ठीक है, बारिश ठीक हो जाए या तो सिंचाई की सुविधा हो, ऐसा कुछ अगर होगा तो हो सकता है खेती अच्छी हो जाए। खेती अच्छी होगी तो वो लोन को रीपे कर पाएगा, पर अगर खेती अच्छी नहीं हुई तो उस सिचुएशन में वो उधार चक्र में फंस जाएगा। अगर खेती अच्छी नहीं हुई तो उसको बहुत मुश्किल आएगी वो वापस करने में जो लोन उसने लिया था, ठीक है। तो इस वाली सिचुएशन में नुकसान होगा लोन लेने से, ठीक है। तो वो सिचुएशन पे डिपेंड करेगा कि लोन लेना हमारे लिए फ़ायदेमंद है या नुकसानदायक है। चलो ठीक है, अब देखते हैं टर्म्स ऑफ credit. इसका मतलब है ऋण की शर्तें। तो इसको डिफाइन कैसे करें? हम बोलते हैं ऋण प्राप्त करने के लिए, credit को प्राप्त करने के लिए हमें जिन रिक्वायरमेंट्स को फुलफ़िल करना पड़ेगा, ठीक है, कुछ कंडीशंस रखी जाएंगी। हम जिस इंसान से लोन लेना चाहेंगे वो इंसान डेफिनेटली कुछ कंडीशंस रखेगा कि आप इतने टाइम में वापस कर देना, किस तरह से वापस करेंगे, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट देंगे, बदले में गिरवी क्या रखेंगे, ये सारी कंडीशंस। तो लोन को प्राप्त करने के लिए, लोन, ठीक है, लोन को प्राप्त करने के लिए जो कंडीशंस हमको फुलफिल करनी पड़ेंगी उनको हम कहते हैं टर्म्स ऑफ credit या ऋण की शर्तें। तो इसके अंदर क्या-क्या आ जाता है? इसके अंदर आ जाता है इंटरेस्ट रेट, ठीक है, ब्याज की दर क्या देनी पड़ेगी, कोलैटरल, कोलैटरल का मतलब होता है कि जो सामान हमको गिरवी रखवाना पड़ेगा लोन को लेने के लिए, ठीक है, इसको हम बोलते हैं हिंदी में ऋण मूलाधार, तो ये चाहिए होगा। इसके अलावा डॉक्यूमेंटेशन रिक्वायर्ड होगा, हमें कुछ डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होगी, ठीक है, जिसके बिना हमको लोन नहीं दिया जाएगा। इसके अलावा ये भी इसके अंदर लिखा होगा कि किस तरह से फ्यूचर में पैसा वापस किया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें उस अग्रीमेंट में लिखी होंगी, तभी जाके हमको वो लोन मिलेगा जब हम ये सब फुलफ़िल कर देंगे, ठीक है। तो कोलैटरल का मीनिंग बता रखा है कि जो सामान हम गिरवी रखेंगे कि हम तब जाके हमको वो लोन मिलेगा, और अगर कल को हम लोन नहीं चुकाते हैं तो जो सामान हमने गिरवी रखा है, जिससे हमने लोन लिया है, वो इंसान उस सामान को बेच के अपना पैसा रिकवर कर पाएगा।
तो ये ऐसा होता है। इसके बाद है source of credit, कि ऋण को प्राप्त करने के सोर्सेज क्या हैं, किस किस तरह से हम लोन को प्राप्त कर सकते हैं। तो दो सोर्स है, एक तो होता है फॉर्मल जिसको हम कहते हैं औपचारिक, दूसरा होता है इनफॉर्मल यानी अनौपचारिक। तो अगर ऋण प्राप्त किया जाए बैंक्स के थ्रू या कोऑपरेटिव्स के थ्रू तो हम बोलते हैं वो औपचारिक है। अगर हमें लोन मिलता है अपने फ्रेंड से, रिलेटिव से, मनी लेंडर से, ठीक है, कॉमास प्लेस कर देंगे, फ्रेंड से, रिलेटिव से, मनी लेंडर से, इन सबसे अगर हम लोन लेते हैं तो वो इनफॉर्मल है। फॉर्मल सेक्टर और इनफॉर्मल में डिफरेंस क्या होता है? तो फॉर्मल सेक्टर से जो लोन लिया जाता है, फॉर्मल सेक्टर पे पूरा पूरा निगरानी रखता है RBI, reserve bank of India supervise करता है फॉर्मल सेक्टर को। वो देखेगा कि फॉर्मल सेक्टर यानी बैंक, cooperative किस तरह से लोन दे रहे हैं, किसको दे रहे हैं, कितने रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दे रहे हैं, वो इसको सुपरवाइज करेगा। ठीक है, इनफॉर्मल सेक्टर को सुपरवाइज करने के लिए कोई भी ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। ठीक है, फॉर्मल सेक्टर से लोन लेने के लिए उसकी कॉस्ट ऑफ बोरोइंग जो है वो कम है, यानी लोन को, लोन को प्राप्त करने की लागत जो है वो कम है। ठीक है, कॉस्ट ऑफ बोरोइंग कम है। क्यों कम है? क्योंकि इस, इसमें ये लोग रेट ऑफ इंटरेस्ट कम रखते हैं। अगर हम बैंक और cooperative से लोन लेंगे तो हमें बहुत ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं देना पड़ता है। ठीक है, इस वजह से हम बोलते हैं कॉस्ट ऑफ बोरोइंग कम है, ऋण प्राप्त करने की लागत जो है वो कम है। जबकि इनफॉर्मल सेक्टर में ये बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि कोई तो सुपरवाइज कर नहीं रहा इनको कि आप कितने परसेंटेज पे दे रहे हैं लोन, कोई इनको देखने वाला है नहीं, तो ये बहुत ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज करते हैं। ठीक है, अब ये लोग जो लोन देते हैं ये टर्म्स ऑफ credit जो होता है इसको स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं। इनको सब कुछ चाहिए, इनको सारे डॉक्यूमेंट चाहिए, इनको कोलैटरल भी चाहिए, इनको सब कुछ चाहिए। वो सारे कंडीशंस हम जब फुलफिल करेंगे लोन हमको तभी दिया जाएगा। पर यहाँ पे ऐसा नहीं है। ठीक है, यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे अगर हम डॉक्यूमेंटेशन नहीं करते हैं, यहाँ पे अगर हमारे पास में गिरवी रखने को कुछ नहीं है, फिर भी हमको लोन मिल जाता है। तो यहाँ पे टर्म्स ऑफ credit काफ़ी ईजी होती हैं, ऋण की शर्तें ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं होती हैं। ठीक है, अब हमने देख ही लिया कि फॉर्मल सेक्टर जो होगा, जो औपचारिक ठीक है क्षेत्र है, उसमें बैंक और cooperative आता है और इसमें फ्रेंड आ गया, रिलेटिव, मनी लेंडर, ये सब आ जाते हैं। ठीक है, credit यानी औपचारिक ऋण, ठीक है। औपचारिक स्रोत जो हमने देखा था, औपचारिक क्षेत्र या फॉर्मल सेक्टर, जब हम उससे हमको लोन मिलेगा तो क्या बेनिफिट है उसका, ठीक है। अगर इतना ज़्यादा बेनिफिट है तो हमको क्या करना चाहिए कि सबको वो बेनिफिट मिल पाए, उस बारे में है, ठीक है। तो हम बोलेंगे उसका बेनिफिट ये है कि वो चीप है, कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे मिल जाता है, अफोर्डेबल है, ठीक है, हर कोई अफोर्ड कर पाएगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्योंकि कम है, इतना हो गया। चीप है, अफोर्डेबल, ज़्यादा लोगों को मिले तो वो काम शुरू कर लेंगे, अब कर पाएंगे, ठीक है। तो अब इम्पोर्टेंट है गांव में के लिए, ठीक है, यहाँ पे पुअर भी लिखा जाना चाहिए था, पुअर सेक्शन ऑफ सोसाइटी। तो जो गरीब लोग हैं और जो लोग गांव में रहने वाले हैं वो लोग इनफॉर्मल सेक्टर पे डिपेंड करते हैं credit रिक्वायरमेंट्स के लिए, ठीक है। अच्छा, अब इसमें है क्या करें कि हम अच्छा कर सकें सब कुछ, क्योंकि कंट्री की डेवलपमेंट की बात है। तो हमको क्या करना चाहिए, हमको बैंक्स और कोऑपरेटिव्स, हमको पता है ये दोनों फॉर्मल सेक्टर के अंदर आते हैं, तो कोशिश करनी चाहिए कि लोगों की, गांव के लोग जो हैं उनकी पहुंच हो यहाँ तक, ठीक है, उनकी पहुंच हो। ऐसा ना हो कि बैंक और cooperative सिर्फ अमीरों को लोन दें, गरीबों को लोन दे ही नहीं, गांव के लोगों को लोन दे ही नहीं, ऐसी चीज़ ना हो। तो हमें कोशिश करनी होगी कि गांव के लोगों को भी फॉर्मल सेक्टर से लोन दिया जा सके, क्योंकि आज की डेट में तो वो ज़्यादा डिपेंड करते हैं इनफॉर्मल सेक्टर पे, जो बहुत ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट उन लोगों से ले लेते हैं, ठीक है। तो ये अच्छी चीज़ नहीं है। इसके अलावा एक काम और करना होगा, ये बोलते हैं फॉर्मल सेक्टर को एक्सपैंड करने की तो ज़रूरत है कि वो ज़्यादा लोन दे। पहला काम ये करना है कि फॉर्मल सेक्टर लोन ज़्यादा देना शुरू करे, ज़्यादा तो दे पर सबको दे, सिर्फ एक सेक्शन ऑफ सोसाइटी को नहीं, सिर्फ अमीरों को नहीं, सिर्फ बिजनेसमैन को नहीं, सबको दे, ठीक है, तब देश का विकास एक्चुअली हो पाएगा।
अब है लोन्स फ्रॉम कोऑपरेटिव्स। तो हमको पता है cooperative फॉर्मल सेक्टर का पार्ट होता है। अब ये फॉर्मल सेक्टर का पार्ट है तो फिर ये कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन देगा। और हमने सीखा था गांव के लोग डिपेंड करते हैं किस पे, ज़्यादा डिपेंड करते हैं इनफॉर्मल सेक्टर पे लोन के लिए। पर जो लोग गांव में एक्चुअली फॉर्मल सेक्टर से लोन ले रहे हैं उसमें ज़्यादा लोग cooperative से ले रहे हैं बजाय कि बैंक से। ठीक है, तो गांव में जो गांव के लोग हैं वो करते हैं एक तो इनफॉर्मल सेक्टर पे, जो लोग इनफॉर्मल से नहीं ले रहे हैं फॉर्मल से ले रहे हैं, तो फॉर्मल वाले ज़्यादा लोन लोग लोन ले रहे हैं cooperative से। ठीक है, अब ये cooperative काम किस तरह से करता है, तो cooperative के अंदर बड़े सारे लोग होते हैं, सब लोग अपनी सेविंग्स करते हैं, सब लोगों ने अपनी सेविंग्स करी, सेविंग्स बहुत सारी हो गई। अब इस बहुत सारी सेविंग को बैंक के पास में ऋण मूलाधार कोलैटरल के फॉर्म में रखवा दिया जाएगा और बैंक से लोन उठा लिया जाएगा। बैंक से लोन मिल गया किसी एक सर्टेन पर्पस के लिए। ठीक है, कोई भी एक बात सोच ली इन्होंने कि हम ये करते हैं, उस सर्टेन पर्पस के लिए बैंक से लोन ले लिया। अब अपने ही मेंबर्स को वो लोन दे दिया। ठीक है, अपने ही मेंबर्स को वो लोन दे दिया। अब क्या हुआ, मेंबर्स ने इस्तेमाल किया अपनी लाइफ, अपने आ, किसी न किसी काम के लिए, हो सकता है ट्रैक्टर ख़रीदने के लिए या हो सकता है और किसी पर्पस के लिए, क्योंकि cooperative बहुत सारे होते हैं ना, फार्मर्स का भी होता है, ये वीवर्स का भी है, ठीक है, इंडस्ट्रियल वर्कर का भी है, सबका है। तो सबकी फिर जो ज़रूरतें हैं वो भी अलग-अलग हैं। तो cooperative ने जो लोन लिया उस हिसाब से, ज़रूरत के हिसाब से कोई काम कर लिया गया, काम हो गया। अब क्या होगा, लोन को चुकाने के बारे में सोचा जाएगा। एक बार जब वो लोन चुका दिया जाएगा बैंक का, तो फिर वापस से इस प्रोसेस को रिपीट किया जाएगा। ये इस तरह से काम करता है। ठीक है, तो गांव के लोगों को भी। अब है self help group. ठीक है, self help group क्या होता है, ये पंद्रह से बीस लोगों का, अक्सर इतने लोगों का ग्रुप होता है। ये लोग आसपास में रहने वाले लोग होते हैं। ठीक है, और छोटी-मोटी सेविंग्स करते हैं रेगुलरली। इनकी सेविंग्स कितनी है, पच्चीस रुपये से सौ, हो सकता है थोड़ा ऊपर भी, वो डिपेंड करेगा इनकी एबिलिटी पे, जितना कर सके उतनी सेविंग ये लोग करते हैं। अब क्या होता है, जब इन लोगों ने आपस में पैसे काफ़ी सारे जमा हो गए, ठीक है, तो आपस में ही एक, आपस में ही जो इनका वो था ग्रुप है, ग्रुप में ही किसी इंसान को लोन दे देंगे जब उसको ज़रूरत होगी और रेट ऑफ इंटरेस्ट ले लेंगे। रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत हाई नहीं रखते हैं तो गरीबों के लिए अच्छी चीज़ हो जाती है, ठीक है। जब एक दो साल ये इस तरह से काम कर पाएंगे तो इनकी छोटी छोटी सेविंग होते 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 एक दो साल में ठीक ठाक अमाउंट बन जाता है। अब वो इस अमाउंट का इस्तेमाल बैंक से लोन लेने के लिए कर सकते हैं। जो छोटा मोटा सेविंग होते होते साल दो साल में ठीक ठाक सेविंग हो गया, इस सेविंग को बैंक के पास में कोलेटरल के फॉर्म में रखवा दिया, ठीक है। अब बैंक क्या करेगा, इनको लोन दे देगा, ठीक है, बैंक इनको लोन दे देगा और इस लोन का इस्तेमाल फिर ये सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करने के लिए कर सकेंगे, ठीक है, स्वरोज़गार के अवसर क्रिएट करने के लिए कर सकेंगे। तो ये हो जाएगा। अब जब आप लोन प्रोडक्टिव पर्पस के लिए लेते हो तो चुकाना भी आसान हो जाता है, ठीक है, तो चुकाया भी जाएगा। इसमें जो इम्पॉर्टेंट बात है और ध्यान रखने वाली बात है, यहाँ पे क्या होता है कि लोन किसी एक इंसान के नाम पे नहीं लिया जाता, लोन लिया जाता है पूरे ग्रुप के नाम पे, self help group के नाम पे लोन लिया जाता है। और अगर इस ग्रुप के नाम पे लोन लिया गया, इस ग्रुप में किसी एक को ज़रूरत थी लोन की, पर उसके नाम पे नहीं, ग्रुप के नाम पे लिया गया बैंक से, ठीक है, तो बैंक इन लोगों को, इस ग्रुप को लोन देने को तैयार हो जाता है आराम से। अकेले इसको तो नहीं देता पर इसको देने को तैयार हो जाता है, चाहे इनके पास कोलेटरल ठीक ठाक हो भी नहीं, फिर भी दे देता है। क्योंकि self help group जो होता है वो इस बात को बहुत ही सीरियसली लेता है कि जो लोन इन्होंने लिया है वो लोन रीपे हो, और ये बात बैंक भी जानता है, तो बैंक इन लोगों को ठीक तरह से विलिंगली लोन देने को तैयार हो जाता है। ग्रुप फॉर द पुअर, गरीबों के लिए self help group किस तरह से बेनिफिशियल है, ठीक है, किस तरह से उनके काम आ रहा है। तो इसमें क्या है, self help group हेल्प करता है दो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करने में, ठीक है। पहली प्रॉब्लम क्या, इसके थ्रू गरीबों को लोन मिल जाता है काफ़ी कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे बैंक से, चाहे इनके पास कोलेटरल ठीक ठाक ना भी हो, ठीक है, एक तो ये फ़ायदा हो गया। दूसरा फ़ायदा ये होता है कि औरतों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है, ये उनको सेल्फ रिलायंट बनाने में हेल्प करता है। औरतों को लोन मिल जाता है और वो इस लोन का इस्तेमाल कर सकेंगे बहुत पर्पस के लिए।
ये हो गया। दूसरा ये होता है कि self help group meetings conduct करते हैं, टाइमली मीटिंग्स कंडक्ट करते हैं। उन मीटिंग्स में ये बहुत सारे चीज़ों के बारे में डिस्कशन करते हैं, जैसे हेल्थ हो गया, न्यूट्रिशन हो गया, डोमेस्टिक वायलेंस हो गया। तो इन डिस्कशन से एक दूसरे की, एक दूसरे के साथ क्या चल रहा है जब ये डिस्कशंस करते हैं, ठीक है, तो उसका सल्यूशन क्या हो सकता है, इन चीज़ों के बारे में भी बात हो जाती है। ऐसा होता है ना कई बार कि हम अपनी प्रॉब्लम को डील नहीं कर पा रहे हैं, तो हम दूसरे का सजेशन ले सकते हैं। तो यहाँ पे उस चीज़ का, ठीक है, इम्पोर्टेंस है। और ये लास्ट चीज़ है ग्रामीण बैंक ऑफ बांग्लादेश। तो बांग्लादेश में ग्रामीण बैंक को खोला गया, इसका credit दिया जाता है प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस उनको। नाइनटीन सेवेंटीज़ में स्टार्ट किया गया, ठीक है, और ये गरीबों को रीज़नेबल रेट पे, ठीक है, गरीबों को रीज़नेबल रेट पे, कम रेट पे लोन प्रोवाइड कर देता है, ठीक है। अब क्या होता है, आ, हाँ, अब क्या होता है, इन्होंने ऐसा ऑब्जर्व किया, इन्होंने एक्चुअली सबसे गरीब लोगों को लोन दिया, औरतों को बहुत सारा लोन दिया, गरीबों को बहुत सारा लोन दिया। और इन्होंने एक बात ऑब्जर्व करी, जो लोगों का मिसकंसेप्शन होता है कि गरीब लोग लोन को चुकाएंगे नहीं, इसलिए कई लोग गरीबों को लोन नहीं देना चाहते हैं, ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पे ना हो, इसको लेके क्या हुआ, इन्होंने यहाँ पे देखा गरीबों को भी लोन दिया, औरतों को भी बहुत सारा लोन दिया, और सारा लोन रीपे हुआ, काफ़ी सारा लोन रीपे हुआ। तो ये जो लोगों की सोच है कि इनको लोन देने से नुकसान होगा, ये बात बिल्कुल गलत साबित इसने कर दी, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी एक सक्सेस, काफ़ी सक्सेसफुल रहा, ठीक है, बांग्लादेश के अंदर। ओके, दैट्स इट, फिनिश, इतना ही था।